हाय, आज हम पाँच मिनट में साड़ी कैसे पहनते हैं ये ट्राई करने वाले हैं। मैंने एक ब्लैक कलर की साड़ी ली है जो कि ब्रॉड लेस में है। तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें पेटीकोट पहन लेना है साड़ी के मैचिंग का, क्योंकि ये मेरी साड़ी थोड़ी ट्रांसपेरेंट है। तो अगर आपकी साड़ी ट्रांसपेरेंट हो तो आप पेटीकोट थोड़ा लंबा पहने, छोटा कतई ना पहने, कि इतना भी लंबा नहीं कि वो फ़र्श को ही टच करे और छोटा इतना ही नहीं कि वो आपके पैर के टखने से ऊपर तक चला जाए। जितनी मैंने लेंथ में पेटीकोट पहना हुआ है आपको उतनी ही लेंथ में पहनना है, क्योंकि उसके बाद नीचे फॉल आ जाता है तो जो बचा हुआ हिस्सा है वो फॉल कवर कर लेता है। तो हमें राइट हैंड साइड से हमारी साड़ी को टक करना स्टार्ट करना है। उसी साइड मैंने पेटीकोट का बेल्ट भी बांधा है। बेल्ट हमेशा टाइट बांधे और टक हमेशा थोड़ा थोड़ा करके कपड़ा करें और जो फर्स्ट पॉइंट है वो थोड़ा ज़्यादा टक करें, क्योंकि वो बाद में निकलता है और फिर पैरों में आता है। चारों तरफ से आपको थोड़ा थोड़ा टक करना है और वहाँ तक टक करना है जहाँ तक आपने बेल्ट बांधा था। उसके बाद आपको आ, सबसे पहले अपना पल्लू ले लेना है, क्योंकि पल्लू के बाद हम सारी प्लेट्स बना सकते हैं कि पाँच या छः जितनी प्लेट्स बनती हैं तो पहले पल्लू बना लें और उसके बाद ही प्लेट्स स्टार्ट करें। तो पल्लू मैंने रफली इकट्ठा किया है और इसको एक साथ इकट्ठा करना है, छोटा बड़ा नहीं लेना है, नहीं तो प्लेट्स भी छोटी बड़ी दिखाई देंगी बाद में। आप जितनी भी लेंथ में लेना चाहें, चाहे तो अपने घुटने से ऊपर या चाहे घुटने से नीचे, उतनी लेंथ में आप अपना पल्लू ले सकते हैं जितना भी आपको अच्छा लगे। पर अगर आप इतना ही लंबा लें तो वो ज़्यादा सुंदर लगता है। उसके बाद हमें साड़ी के ऊपर का हिस्सा पकड़ना है और उसे हमारे नाभि के सिद्ध में जाके या नाभि से थोड़ा आगे एक सेफ्टी पिन से कॉर्नर से अटैच करना है, बिल्कुल कॉर्नर से ही हमें अटैच करना है। उसके बाद हमें अपना दो हाथ जितना कपड़ा साड़ी छोड़ने के बाद प्लेट्स बनाने स्टार्ट करना। प्लेट्स हमें ज़िगज़ैग बनानी है और अपने थंब और अपने फिंगर की मदद से उन्हें पकड़ते हुए जाना है। पहले यहाँ पे थंब से पकड़ना है, फिर इस वाली प्लेट को फिंगर से लेना है, फिर अगली प्लेट को हमारे थंब से और इस वाली प्लेट को हमारे फिंगर से लेते हुए जाना है। ऐसा करते हुए हमारी प्लेट्स को हमें कवर करना है। अगर लास्ट में भी कोई प्लेट बनती हुई दिखती है तो आप उसे भी बना लें। बाकी की साड़ी को तो हमने टक कर दिया हमारे पेटीकोट में, पर ये जो प्लेट्स की साड़ी रहती है ये लंबी रह जाती है, तो इसे कुछ इस तरह से ऊपर करना है और झटकारना है और फर्श तक देखना है कि जहाँ तक वो फर्श को टच करें। उसके बाद आपको जिस पॉइंट से अपने कमर में उसे अंदर डालना है वहाँ से प्लेट्स को इक्वल करें। इक्वल करने के बाद उन्हें कुछ इस तरह से पकड़े और हमारी नाभि की सिद्ध में या नाभि से थोड़ा दूसरी हल्का सा उन्नीस बीस साइड में आप एक सेफ्टी पिन से उन्हें सिक्योर करें पेटीकोट में टक करने के बाद। उसके बाद साइड में फिनिशिंग करें। अगर कोई कपड़ा उधर रह जाता है तो उसे प्लेट्स के पास लाके इकट्ठा कर दें।
नेक्स्ट हम चलते हैं हमारी साड़ी की कंधे की plates बनाने की तरफ। क्योंकि मेरी साड़ी लेस वाली है तो मैं लेस के अंदर अंदर ही plates बनाऊंगी। पहली जो प्लेट है वो थोड़ी बड़ी और उसके बाद सभी plates को जिगजैग तरीके से अपने थंब और अपने फिंगर की मदद से पकड़ते हुए कुछ इस तरह कंप्लीट करना है। plates बनाते वक्त ये ध्यान रखना है कि लास्ट कॉर्नर वो हमारी शोल्डर पे आएगी, वो हमारे राइट हैंड साइड की तरफ होती हुई रहनी चाहिए और जो ऊपर ही ऊपर रहेगी फर्स्ट वो हमारे लेफ़्ट हैंड साइड होते हुए हमारी शोल्डर पे आती है। तो कुछ आपको इसी तरह हमारे शोल्डर पे रखना है, ऐसा ना हो कि आप दोनों के ही last point right hand side या लेफ़्ट हैंड साइड कर दें। plates बनाने के बाद आप कुछ इस तरह ऊपर करके उन्हें दूसरे हाथ से लें ताकि हमें बार बार plates ना बनानी पड़े। ऐसा करने से plates वहीं रहती है, इवन रहती, कुछ उन्नीस बीस फ़र्क होता है, पर हमें इतना छोटा पल्लू नहीं चाहिए। अब इतने, अब हमें पल्लू को वापस ऊपर करना है और हमारे शोल्डर पे रख के देखना है कि हमें कौन सी जगह साड़ी में सेफ्टी पिन लगानी है जो कि हमारे शोल्डर से थोड़ा नीचे की तरफ आने वाली है। तो कुछ इस तरह दूसरे हाथ से इकट्ठा करना है और हमारे शोल्डर पे रख कर देखना है कि हमें सेफ्टी पिन कहाँ लगानी है। तो मैंने दूसरे हाथ से भी plates को कुछ इस तरह झटकार लिया है। अब मैं इन plates को अपने शोल्डर पर रखने वाली हूँ ताकि ये पता चल सके कि मुझे इस पॉइंट पर हमारे ब्लाउज़ और plates को अटैच करना है हमारे शोल्डर पर। आ, हमेशा शोल्डर की सिलाई से थोड़ा नीचे ही हमें सेफ्टी पिन लगानी है। अब मैंने साड़ी को पकड़ के देख लिया कि मुझे इस जगह पर सेफ्टी पिन लगानी थी, तो अब मैं वापस इनको रफली plates बना रही हूँ कुछ इस तरह ऊपर करके। ये पहले से बनी हुई थी, एक बार इन्हें वापस फिनिशिंग से बनाना है। जो पहली प्लेट है वो बड़ी रखना आप, ताकि बाकी की छोटी plates उसके अंदर सेट हो जाए। कुछ इस तरह हमें शोल्डर के नीचे की तरफ plates लग, में सेफ्टी पिन लगानी है। आप चाहें तो फ्रंट में भी एक छोटी सी सेफ्टी पिन लगा सकते हैं ताकि आपकी plates जो कि बहुत ही खूबसूरत लुक देंगी। अगर आप इस तरह एक सेफ्टी पिन यहाँ पे लगाती है, पहले इन्हें एक बार सेट करना है और दूसरी बार सेट करने के बाद यहाँ पर एक सेफ्टी पिन से उसे अटैच कर देना है। ऐसा करने से फिनिशिंग रहेगी, साड़ी का लुक भी बहुत अच्छा आएगा। तो इस तरह से हम इजीली पाँच मिनट में हमारी साड़ी को पहन सकते हैं। ये बहुत ही आसान तरीका है साड़ी पहनने का, खास करके डेली यूजेस की साड़ी को भी हम इस तरह से आसानी से पहन सकते हैं। अब जब भी साड़ी कैरी करते हैं तो सबसे पहला होता है कि हमें पेटीकोट है जो टाइट बांधना होता है, क्योंकि पेटीकोट अगर हमने लूज़ बांधा है तो साड़ी बार बार उसमें से निकलती है। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching.